दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि एक साधारण सा दिखने वाला एजेंट जिसकी प्रोडक्ट नॉलेज भी साधारण है, दूसरा एजेंट जिसके पास काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट नॉलेज है, से आगे निकल जाता है, वह ज़्यादा पॉलिसी सेल कर पाता है। जानेंगे इस Video में आखिर क्या कारण है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रशांत है और मैं स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Prashant Edge पर। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं या फिर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे तत्काल सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल पर मैं insurance selling से संबंधित Video लाते रहता हूं। साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी मैं कोई नया Video अपलोड करूं इसका नोटिफिकेशन आपको तत्काल मिल जाए। आज के इस Video की शुरुआत मैं एक छोटी सी स्टोरी के साथ करना चाहूंगा। प्राचीन काल में एक महान राजा था। राजा के दरबार में एक विदेशी व्यापारी आया और वह व्यापारी राजा को एक बड़ा सा आकर्षक बहुमूल्य पत्थर उपहार स्वरूप देता है। राजा को वह पत्थर काफी अच्छा लगता है। राजा को विचार आया कि इस पत्थर से वह भगवान की मूर्ति बनाकर इसे राजमहल के मंदिर में स्थापित करता हूं। राजा ने पत्थर से मूर्ति बनाने की जिम्मेदारी अपने महामंत्री को दे दिया। महामंत्री अपने राज्य के सबसे अच्छे मूर्तिकार, जो पत्थर की मूर्ति तराशने की कला में निपुण था, के पास गया और पत्थर देते हुए बोला, हमारे महाराज इस पत्थर से भगवान की मूर्ति बनाना चाहते हैं। यह जिम्मेवारी तुम्हारे ऊपर है। एक माह में मूर्ति बनाकर राज दरबार आ जाना, बदले में तुम्हें सौ स्वर्ण मुद्राएं मिलेगी। मूर्तिकार काफी प्रसन्न हुआ और तत्काल अपने काम पर लग गया। उसने अपने औजार निकाले और छेनी और हथौड़ी से पत्थर पर वह वार करने लगा। मगर पत्थर था जो टूटने का नाम ही नहीं ले रहा था। थक हार कर वह जब सौ हथौड़े चला चुका था तो सोचा, चलो एक और हथौड़ा मारता हूं। मगर उसी क्षण विचार आया, सौ हथौड़े तो चला चुका हूं, जब वह नहीं टूटा तो अब क्या टूटेगा। निराश होकर वह पत्थर लेकर महामंत्री के पास गया और अपना व्यथा सुनाकर अपनी असमर्थता जाहिर किया और क्षमा मांगकर वह वहां से चला। चूंकि राजा का आदेश था, अतः मूर्ति बनाने का कार्य महामंत्री को किसी भी हाल में पूरा करना था। वह एक साधारण मूर्तिकार के पास जाता है और उसे पत्थर से मूर्ति बनाने को बोलता है। मूर्तिकार महामंत्री के सामने ही अपने औजार निकालता है, वह पत्थर पर वार करता है। वह पत्थर पहले ही बार में टूट जाता है। महामंत्री सोचने लगा, काश पहला मूर्तिकार एक और प्रयास कर लेता तो सौ स्वर्ण मुद्राएं उसकी होती। तो दोस्तों, ये स्टोरी हमें क्या सिखाती है? यही कि हमें अपने प्रयास लगातार जारी रखना चाहिए। एक साधारण एजेंट भी अपने प्रयास में निरंतरता की वजह से शिखर पर पहुंच सकता है। कंसिस्टेंसी किसी भी कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए अत्यंत आवश्यक है।
एक काफी तेज विद्यार्थी है, मगर वह लगातार नहीं पढ़ता है, कभी वह पढ़ता है कभी नहीं पढ़ता है। वहीं दूसरी तरफ एक साधारण सा विद्यार्थी है, वह नियमित रूप से लगातार पढ़ाई करता है। दोस्तों, आपको क्या लगता है अंत में कौन बेहतर रिजल्ट देगा? जी हाँ दोस्तों, वही देगा जो नियमित रूप से पढ़ाई करता है। उसी तरीके से Insurance सेल में आपको आगे बढ़ना है, नंबर ऑफ पॉलिसी ज़्यादा सेल करना है, तो आपको लगातार नियमित रूप से लोगों से मिलना पड़ेगा, उनको अपना पॉलिसी बताना पड़ेगा। अगर आप कुछ लोगों द्वारा नकारे जाने के बाद अपना प्रयास छोड़ देते हैं या फिर आपके प्रयासों में निरंतरता नहीं है, तो आपको आगे बढ़ने में काफ़ी कठिनाई आएगी। आप निश्चय करें कि आप एक सप्ताह में कम से कम इतने लोगों से जरूर मिलेंगे, Insurance प्लान की जानकारी जरूर से जरूर देंगे, चाहे वह प्लान ले या फिर मना कर दे। तो आप पाएंगे कि आपके पॉलिसी सेलिंग में बढ़ोतरी हो रही है। यहाँ औसत का नियम काम आता है। Insurance सेल में डेटा यह बताता है कि अगर आप पांच नए लोगों को अपना insurance प्लान गंभीरतापूर्वक बताते हैं तो पांच में से एक व्यक्ति आपसे insurance पॉलिसी ले लेता है। हो सकता है कि आपने जो अपने पहले पांच व्यक्ति को पॉलिसी समझाया वो पांच व्यक्तियों में मना कर दिया, मगर अगले पांच व्यक्तियों को बताया तो उनमें से दो लोगों ने ले लिया, आपका औसत वही निकल कर आएगा। अतः आप लोगों से मिलकर पॉलिसी समझाने का काम कंसिस्टेंट रूप से करते जाइए। अगर प्रोडक्ट ज्ञान साधारण भी है तब भी अन्य लोगों के से आप काफी आगे निकल जाइएगा। दोस्तों, आशा करता हूं आपको मेरा यह Video उपयोगी लगा। कृपया इसे लाइक कर मेरा उत्साह वर्धन कीजिए। अपने मित्रों के साथ शेयर करके इस चैनल को ग्रो होने में मदद करें। दोस्तों, अगर आपके पास कोई शिकायत या सुझाव है तो कमेंट्स करके मुझे बताएं। आप अगला Video किस विषय पर चाहते हैं यह भी नीचे कमेंट्स करके बताएं। इस Video को अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत अधिक धन्यवाद। मिलते हैं अगले Video में।